न्यूनतम शुल्क के साथ विदेशों से भारी मात्रा में सस्ते खाद्य तेलों का आयात जारी रहने से घरेलू तिलहन तेल बाजार पर दबाव बरकरार है और पिछले सप्ताह भी कीमतों में नरमी का माहौल देखने को मिल रहा है। इससे स्वदेशी क्रशिंग, प्रोसेसिंग इकाइयों का संकट बढ़ गया है और ऊंचे लागत खर्च के बावजूद विदेशी तेलों की प्रतिस्पर्धा में टिके रहने के लिए उसे अपने खाद्य तेलों का दाम घटाने के लिए विवश होना पड़ रहा है। मलेशिया एवं इंडोनेशिया में crude पाम तेल, सीपीओ तथा आरबीडी पामोलिन का दाम सुधरने से भारतीय बाजार में भी इसका भाव कुछ मजबूत रहा है, लेकिन sarson, soyabean एवं मूंगफली जैसी तिलहन एवं इसके तेल के दाम में नरमी देखने को मिली है। बिनौला तेल, कॉटन सीड oil का मूल्य भी गिरावट के साथ कारोबार करता दिखाई दिया है। दरअसल आयातित खाद्य तेलों के दबाव से बाजार नीचे जा रहा है। अधिकांश तिलहनों का भाव घटकर न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP के आसपास या उससे नीचे आ गया है। खाद्य तेल इकाइयां गहरे संकट में फंसी हुई हैं, क्योंकि उसका उत्पाद आयातित खाद्य तेल से महंगा हो गया है। उद्योग जानकारों के अनुसार कीमतों में कुछ नरमी आने के बावजूद तिलहनों की क्रशिंग में मिलों को घाटा होने लगा है। oil मील का दाम भी नीचे आ गया है। पूर्व में आयातित सस्ते खाद्य तेलों का भारी भरकम स्टॉक अभी मौजूद है और इसकी प्रतिस्पर्धा का सामना करने में स्वदेशी इकाइयों को भारी कठिनाई हो रही है। गत सप्ताह crude पाम तेल का दाम 930 डॉलर प्रति टन से बढ़कर 940 से 450 डॉलर प्रति टन पर पहुंचने से घरेलू बाजार में सीपीओ तथा रिफाइंड पामोलिन का भाव कुछ मजबूत हो गया है। इससे बेकरी उद्योग के उत्पादों का लागत खर्च बढ़ गया है। इसके विपरीत समीक्षाधीन अवधि के दौरान crude डिगम soyabean तेल का भाव 935 से 940 डॉलर प्रति टन से घटकर 920 से 925 डॉलर प्रति टन पर आ गया। इससे स्वदेशी तेलों के दाम पर भी असर पड़ा है। मूंगफली तेल का दाम काफी ऊंचा होने से इसमें लिवाल नहीं है। इसका सीमित कारोबार होने से मिलर्स चिंतित हैं। जहां तक sarson की बात है तो इसका मॉडल भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य से 8 से 10 प्रतिशत नीचे आ गया है। मूंगफली तेल एवं बिनौला तेल में बहुत कम कारोबार हो रहा है। कहीं कहीं नकली बिनौला खल के कारोबार की शिकायत भी सामने आ रही है। Bureau report, market times TV.